Hello dear student, myself Mohammad Imran Ansari. Dear student, आज हम लोग बात करेंगे MCQ of life process of for class tenth by me, मतलब कि मेरे द्वारा। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे life process के बारे में, ठीक है। life process होता क्या है, तो मैंने आपको बच्चों life process के बारे में बताया। जो भी हमारे बॉडी के अंदर जो प्रोसेस होती हैं, जो अपने आप होती रहती हैं, जैसे कि न्यूट्रिशन, रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन, ईटीसी, ये सारे प्रोसेस जो होते हैं इसी को कहा जाता है बच्चों life process. इसी के बारे में MCQ जो कि बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि बहुत सारे एग्जाम पूछा जाता है, जैसे कि नीट का एग्जाम हो गया या कोई भी कंपटीशन का अगर आप एग्जाम देते हो then वहाँ पे ये सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आइए हम लोग देर न करते हुए इसको बच्चों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात बच्चों यहाँ पर आप लोग ध्यान से समझते चलिएगा, यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या है। तो आइए पहले क्वेश्चन को अच्छे से हम लोग समझते हैं। आप यहाँ पे देखते जाइए, पहला क्वेश्चन जो आपको दिख रहा है बच्चों, पहला क्वेश्चन है the mode of nutrition found in fungi, यानी कि जो कवक होते हैं, फंगस जो होते हैं, उनके अंदर किस तरह का, किस प्रकार का बच्चों न्यूट्रिशन पाया जाता है, यानी कि कौन से प्रकार का इनके अंदर पोषण पाया जाता है। तो इसमें आपका ऑप्शन है बच्चों पैरासिटिक न्यूट्रिशन यानी कि परजीवी पोषण, होलोजोइक न्यूट्रिशन या ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन यानी कि स्वपोषी पोषण, या सैप्रोफिटिक न्यूट्रिशन यानी कि मृतोपजीवी पोषण। तो कौन सा पोषण पाया जाता है? तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि जितने भी कवक होते हैं, फंगस होते हैं, फंगस के पास पैरासिटिक यानी कि ये पैरासिटिक न्यूट्रिशन तो बिल्कुल नहीं होगा, होलोजोइक भी बिल्कुल नहीं होगा और ऑटोट्रॉपिक तो बिल्कुल नहीं होगा। लेकिन बच्चों सैप्रोफिटिक जो दिया है यानी कि मृतोपजीवी पोषण, ये इसका ऑप्शन सही होगा, ठीक है, यानी कि सैप्रोफिटिक। सैप्रोफिटिक किसे कहते हैं बच्चों? सैप्रोफिटिक मतलब जो डेड एंड डिकेइंग मैटर से अपने फूड को प्रिपेयर करे, यानी कि मरे हुए सड़े हुए जीवों से अपना भोजन बनाए, उसे कहते हैं सैप्रोफिटिक। यानी कि जो कवक होते हैं ये अपना भोजन सैप्रोफिटिक यानी कि अपने भोजन को ये मरे हुए सड़े हुए जीवों से प्राप्त करते हैं, इसलिए कवक एक तरह के सैप्रोफिटिक न्यूट्रिशन वाले ऑर्गेनिज्म होते हैं, ठीक है। जस्ट इसके बाद से हम लोग बात करेंगे सेकंड नंबर क्वेश्चन के बारे में। तो आइए सेकंड नंबर क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं बच्चों। तो ध्यान से इसको समझिएगा बच्चों, प्लीज़ इसको कंसंट्रेट होकर सभी लोग समझिए। देखिए बच्चों इसमें क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन यह है root of the plant absorb water from the soil through the process of, यानी कि जो जड़ होता है बच्चों, जड़ ये मिट्टी से क्या करता है, पानी को किस प्रक्रिया के द्वारा अवशोषित करता है, यानी कि उसको खींचता है। तो आइए हम लोग बात करते हैं बच्चों, जो पानी होता है वो जड़, जड़ जो होता है पानी को किस प्रकार से खींचता है, कौन से मेथड से खींचता है। तो यहाँ पे बच्चों ऑप्शन आपका है डिफ्यूजन, ट्रांसपीरेशन, ऑस्मोसिस या नन ऑफ this, यानी कि वाष्पोत्सर्जन होगा या परासरण होगा या प्रसार होगा या इनमें से कोई नहीं होगा।
तो आइए, आपको पता होना चाहिए जो रूट होता है बच्चों, जैसे कि मैं आपको अगर इस पर बताऊं, इस प्रकार से प्लांट होता है और प्लांट के बच्चों बहुत सारे रूट होते हैं, ठीक है। रूट के अंदर बच्चों पानी जो होते हैं कैपिलरीज वाटर होते हैं, ये जो वाटर होते हैं कैपिलरीज वाटर होते हैं। इसी कैपिलरीज वाटर को जो रूट होते हैं वो एब्जॉर्ब करते हैं बाय द प्रोसेस ऑफ, कौन से प्रोसेस है बच्चों, तो आपको पता होना चाहिए डिफ्यूज़न मेथड के द्वारा ये उसको अंदर की ओर खींचते हैं। डिफ्यूज़न का मतलब होता है बच्चों विसरण, यानी कि विसरण की एक प्रक्रिया होती है, उसी प्रोसेस के द्वारा वो क्या करते हैं, जड़ से जड़ से पानी को क्या करते हैं, खींचते हैं। मिट्टी में जो पानी होता है जड़ के द्वारा प्लांट क्या करते हैं, उनको खींचते हैं। यानी कि आपका ऑप्शन नंबर ए डिफ्यूज़न जो है, ठीक है, यानी कि विसरण जो है, ये आपका ऑप्शन बिल्कुल सही है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ से चलते हैं बच्चों। इन इन सभी क्वेश्चनों को आप प्लीज़ अच्छे से केयरफुली समझते चलिए, क्योंकि बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जामिनेशन से में ये पूछे जा सकते हैं ये सारे क्वेश्चंस। अब नेक्स्ट बच्चों आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, यहाँ पे जो क्वेश्चन है बच्चों, आप अगर ध्यान से देखेंगे लिखा है the site of photosynthesis in the cell of leaf is, यानी कि प्रकाश संश्लेषण के लिए पत्ती में कौन सा भाग आवश्यक होता है प्रकाश संश्लेषण के लिए, यानी एक पत्ती की कोशिका में प्रकाश संश्लेषण वाला स्थान कौन सा है। The site of photosynthesis in the cell of leaf is. इसमें सबसे पहला ऑप्शन क्या है बच्चों, तो आप देखिए क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया, साइटोप्लाज्म या प्रोटोप्लाज्म, या क्लोरोप्लास्ट होगा या माइटोकॉन्ड्रिया या साइटोप्लाज्म या प्रोटोप्लाज्म, कौन सा होगा। तो बच्चों आपको बता दूं जो क्लोरोप्लास्ट होता है उसी के अंदर क्लोरोफिल होता है, लीफ के अंदर ये पाया जाता है, इसलिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है फोटोसिंथेसिस के लिए क्लोरोप्लास्ट। माइटोकॉन्ड्रिया तो बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि ये पावर ऑफ हाउस होता है, यानी कि एनर्जी का ये स्टोरेजमेंट होता है, इसी में एनर्जी स्टोर होता है। साइटोप्लाज्म बिल्कुल नहीं होगा, प्रोटोप्लाज्म भी नहीं होगा, यानी कि बच्चों ऑप्शन नंबर ए क्लोरोप्लास्ट आप लोगों का क्या होगा, ये सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ से अब हम चलते हैं। <coughs> देखिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है the contraction and expansion movement of the wall of food pipe is called, यानी कि बच्चों भोजन की जो नली होती है, जिसको बच्चों क्या कहते हैं, भोजन की नली जो होती है बच्चों उसको क्या कहते हैं, ओसोफेगस कहते हैं, आप सभी लोगों को पता है, ठीक है ना, ओसोफेगस कहते हैं। तो इसके अंदर जो सिकुड़ने का और फैलने का, इसके वाल के अंदर, यानी कि जैसे कि मैं आपको बता दूं ओसोफेगस इस प्रकार से होता है, इसी को भोजन नली कहा जाता है, ओसोफेगस, ठीक है। इसमें जब भोजन आता है बच्चों नीचे की तरफ, तो आपको पता होना चाहिए ये एक मूवमेंट करते हुए ऐसे ऐसे नीचे की तरफ आता है। इस मूवमेंट को बच्चों कहा जाता है पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, ठीक है, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कहा जाता है, यानी कि कृत्रिम वृत्तों में सिकुड़ने वाला आंदोलन इसको कहा जाता है। मूवमेंट आंदोलन से यहाँ नहीं लिया जाएगा, इसको पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कहते हैं, ठीक है, इसको ध्यान समझिएगा। तो देखिए बच्चों, इसमें आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ट्रांसलोकेशन तो होगा नहीं, ट्रांसपीरेशन तो बिल्कुल नहीं होगा, और पेरिस्टाल्सिस मूवमेंट यानी कि ये जो आपका ऑप्शन है पेरिस्टाल्सिस मूवमेंट, ये बिल्कुल सही होगा, डाइजेशन नहीं होगा। यानी कि आपका ऑप्शन नंबर जो बच्चों सी है ये आपका बिल्कुल सही है, जिसका नाम है पेरिस्टाल्सिस मूवमेंट। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहां पर देखते जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बच्चों? Which plant tissue transport water and minerals from the root to the leaf, यानी कि कौन सा भाग होता है प्लांट के अंदर जो पानी को, ठीक है ना, जो पानी को रूट से खींचता है और पत्तियों के सभी भागों में पहुंचा देता है। तो क्या वो जाइलम होता है या फ्लोएम होता है या पैरेन्काइमा होता है या कोलेनकाइमा होता है? तो बच्चों आप लोगों को पता होना चाहिए, मैं आपको जब स्टार्ट किया था life process पढ़ाना तो उस समय मैंने आपको बताया था कि जो जाइलम होता है ये पानी को खींचता है और पानी को खींचने के बाद से पत्तियों तक लेके जाता है और पत्तियां उस पानी को उड़ा देती है, जिसको हम लोग वाष्पोत्सर्जन कह रहे थे, यानी कि ट्रांसपीरेशन कह रहे थे। तो वही पूछ रहा है बच्चों कि इसमें पानी को खींच के और सभी भागों में पहुंचाने वाला भाग कौन सा है। तो बच्चों आपको मैंने बताया था जाइलम, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। फ्लोएम तो बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि ये फूड यानी कि भोजन को क्या करता है, भोजन को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने का काम करता है। पैरेन्काइमा बिल्कुल नहीं होगा, कोलेनकाइमा भी नहीं होगा, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर ए यानी कि जाइलम, जाइलम आपका जो ऑप्शन नंबर ए है ये बच्चों बिल्कुल सही है, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अब हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों क्या है, तो ध्यान समझिएगा। A blood vessels which pump the blood from the heart to the entire of body, यानी कि इनमें से कौन सा भाग होता है, ध्यान समझिएगा, इनमें से कौन सा भाग होता है जो हृदय से पूरे शरीर में ब्लड को पंप करता है, यानी कि हमारे शरीर में ऐसा कौन सा भाग है जो कि रुधिर को दिल से निकालता है और दिल से हमारे पूरे शरीर में भेज देता है। तो मैंने आपको बताया था बच्चों बहुत पहले ही, जब मैं आपको बता रहा था आर्टरी और वेन के बारे में, धमनी और शिरा के बारे में जब मैं आपको बता रहा था तो उसमें मैंने बताया था कि जो धमनी होता है बच्चों, धमनी जो होता है वो यानी कि आर्टरी जो होता है ये प्योर ब्लड को हमारे हार्ट से डिफरेंट पार्ट्स ऑफ बॉडी में ट्रांसफ़र करता है। और जो वेन होता है बच्चों, वेन का काम होता है इम्प्योर ब्लड को बॉडी पार्ट से लेना और हार्ट में पहुंचा देना।
ठीक है, तो आइए यहाँ पे देखिए कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो यहाँ पे लिखा है पहला आर्टरी, पहले ही ऑप्शन आपका सही होगा। आर्टरी क्या क्या काम करता है? धमनी। धमनी क्या काम करता है? शुद्ध ब्लड को लेके हमारे पूरे शरीर में भेजने का काम करता है, यानी कि यही तो ऑप्शन होगा। क्वेश्चन तो यही पूछा है कि कौन सा भाग जो है हमारे पूरे शरीर में दिल से खून को भेजता है। तो आपको मैं बता दूं, पूरे हार्ट से पूरे बॉडी पार्ट्स में आर्टरी ही एक ऐसा पार्ट होता है जो प्योर ब्लड को पूरे बॉडी पार्ट्स में भेज देता है। कैपिलरी होगा नहीं, वेन होगा नहीं, क्योंकि ये इम्प्योर ब्लड को हमारे पूरे बॉडी पार्ट से हार्ट में भेजने का काम करता है। हीमोग्लोबिन बिल्कुल नहीं होगा, हीमोग्लोबिन का काम होता है खून को लाल करना। ओके, इतना बात मैंने आपको बता दिया था। अब आते हैं हम लोग आगे की तरफ। लिखा हुआ है बच्चों, which gland secrete bile juice. बहुत ही बच्चों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। कौन सा ग्रंथि होता है बच्चों जो पित्त रस को बाहर निकालता है, यानी कि बाइल जूस को बाहर निकालता है। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। सबसे पहला है लीवर। क्या लीवर सही है या स्टमक सही है या पैंक्रियाज या इंटेस्टाइन, यानी कि लीवर सही है या पेट सही है, अग्नाशय या आंत। तो बच्चों ध्यान दीजिएगा, हमारे पूरे बॉडी पार्ट्स में लीवर ही एक ऐसा ग्लैंड होता है जो 1.5 केजी का होता है, जिसके अंदर रीजनरेशन पावर होता है, और इसी से बच्चों बाइल जूस यानी कि पित्त रस निकलता रहता है। यानी कि आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, लीवर। लीवर आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, स्टमक गलत है, पैंक्रियाज भी गलत है, इंटेस्टाइन भी गलत है। हमारे बॉडी का सबसे बड़ा ग्लैंड होता है बच्चों जिसका नाम है लीवर, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, where is the dirty blood in our body filtered. ठीक है, यानी कि हमारे शरीर के कौन से पार्ट में जो इम्प्योर ब्लड होता है, अशुद्ध खून होता है, वह फिल्टर होता है, यानी कि शुद्ध होता है। तो बच्चों आपको पता होना चाहिए, हार्ट तो होगा नहीं। हार्ट जो होता है एक पंपिंग सेंटर होता है जो केवल ब्लड को हमारे बॉडी पार्ट्स में भेजता है और बॉडी पार्ट से ब्लड को कलेक्ट करता है। प्योर ब्लड को भेजता है, इम्प्योर ब्लड को कलेक्ट करता है। अब बच्चों ध्यान दीजिए, यहाँ पे कौन सा ऑप्शन होगा। तो जो फिल्टर्ड होता है यानी फिल्टर करने वाला जो पार्ट होता है, हार्ट तो बिल्कुल नहीं होगा। हार्ट कहाँ पे भेजता है खून को साफ होने के लिए? तो आपको पता होना चाहिए, खून को साफ होने के लिए वो फेफड़ों में भेजता है, यानी कि लंग्स में भेजता है। यूरेटर तो बिल्कुल नहीं होगा, किडनी भी नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका जो है बिल्कुल सही होगा।
अब आइए थोड़ा सा और अच्छे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो बच्चों ध्यान से समझिएगा, इसमें क्वेश्चन लिखा हुआ है which is the correct sequence of body parts in the human alimentary canal, यानी कि मानव आहार नाल में शरीर के अंगों का सही क्रम कौन सा है, यानी कि हमारा जो भोजन है कौन-कौन से पार्ट से होते हुए जाता है। तो आइए हम देखते हैं। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए बच्चों कि हमारे माउथ में ही फूड का डाइजेशन होता है, फिर ओसोफेगस में आता है, तब पेट में जाता है यानी कि स्टमक में जाता है, स्टमक से इंटेस्टाइन में जाता है, तब लार्ज इंटेस्टाइन में जाता है, तब हमारे शरीर से रेक्टम और एनस के द्वारा बाहर निकल जाता है। ये सभी लोगों को पता है। तो आइए देखते हैं ये क्रम कौन सा है। चलिए यहाँ पर अगर देखेंगे तो माउथ सही है, स्टमक भी सही है, माउथ से बच्चों स्टमक में पचते पचेगा हमारा भोजन, स्मॉल इंटेस्टाइन ये भी सही है, लार्ज इंटेस्टाइन ये भी सही है, लेकिन बच्चों यहाँ पे ओसोफेगस दे दिया है, हालांकि ओसोफेगस देना चाहिए था उसको माउथ के बाद। आइए फिर आगे देखते हैं, माउथ सही है, ओसोफेगस सही है, स्टमक, स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन ये भी सही है, यानी कि ये जो लाइन आपको दिख रहा है ये काफ़ी हमको सही लग रहा है। चलिए तीसरा देखते हैं, कहीं से मिलता जुलता वो भी हो। तो माउथ डायरेक्ट स्टमक दे दिया है, ओसोफेगस बाद दिया है, यानी कि गलत है। Mouth, oesophagus, stomach, large intestine, small intestine, यानी कि ये भी गलत है। ठीक है, यानी कि बच्चों ऑप्शन नंबर बी जो बी है बच्चों, यानी कि mouth, oesophagus, stomach, small intestine और लार्ज इंटेस्टाइन, ये जो है ऑप्शन, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है बच्चों ये बिल्कुल सही है, इस बात को याद रखिएगा। नेक्स्ट चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों। यहाँ पे बच्चों लिखा हुआ है साफ साफ, इसको पढ़िए सभी लोगों, लिखा है अदर नेम ऑफ आरबीसी, यानी कि आरबीसी का दूसरा नाम क्या होता है। तो बच्चों आपको पता है जो आरबीसी होता है इसका लाइफ स्पान बच्चों होता है 120 दिन, आप सभी लोग जानते हैं। और इसका जो निर्माण होता है बोन मैरो में होता है, हड्डी में, हड्डी का जो बोन मैरो होता है अस्थि मज्जा उसके अंदर होता है, वो अभी बोन मैरो के इरेथ्रोब्लास्ट सेल के अंदर होता है, इसलिए इसका नाम पड़ता है बच्चों इरेथ्रोसाइट। तो आइए देखते हैं इरेथ्रोसाइट कौन से पार्ट में है, कहाँ लिखा हुआ है नाम। आप देखेंगे ऑप्शन नंबर है इरेथ्रोसाइट पहले ही सही है, ल्यूकोसाइट गलत होगा, ल्यूकोसाइट डब्ल्यूबीसी का नाम होता है, थ्रोम्बोसाइट जो होता है प्लेटलेट्स का काम नाम होता है, और प्लेटलेट्स तो बिल्कुल नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका इरेथ्रोसाइट ये आपका सही है। तो इसको भी आप सभी लोग याद रखिएगा, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑक्सीजन जो होता है वो कहाँ पे स्टोर होता है, यानी कि जब हम लोग ऐसे ऑक्सीजन लिए, ऑक्सीजन आने के बाद से ये हमारे शरीर के अंदर जाएगा, ब्लड सॉरी हमारे लंग्स में जाएगा, फेफड़ों में जाएगा। फेफड़े के कौन से भाग में जाके स्टोर होता है, तो आइए इसको भी समझ लेते हैं। लिखा है पहला ऑप्शन एल्वियोलाई ऑफ लंग्स, यानी कि फेफड़ों के अंदर जो एल्वियोलाई पाया जाता है उसमें जाके स्टोर होता है, या ब्रोंकस ऑफ लंग्स, या ब्रोंकियोलस ऑफ लंग्स, या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों ध्यान दीजिएगा, ये हमारा एक फेफड़ा है, एक फेफड़ा को मैं लेके बना रहा हूँ। मान लीजिए ये हमारा फेफड़ा है, फेफड़े के अंदर बच्चों आपको पता है कि ब्रोंकस ब्रोंकियोलस होता है, इसको बच्चों कहेंगे ब्रोंकस, इसको कहेंगे ब्रोंकियोलस। लेकिन बच्चों जो यहाँ पे एक गोलाकार संरचना होता है इसी को कहा जाता है एल्वियोलाई, ठीक है। इसी एल्वियोलाई के अंदर बच्चों ऑक्सीजन जो होता है स्टोर होता है, यानी कि फेफड़ों के अंदर जो एल्वियोलाई होता है इसी के अंदर ऑक्सीजन स्टोर होता है, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। इस बात को याद रखिएगा, ब्रोंकियोलस नहीं होगा, ब्रोंकस भी नहीं होगा, नॉन ऑफ this कोई नहीं होगा, यानी कि option number A alveoli of lung बिल्कुल सही है, ठीक है। आइए हम लोग अब आगे की ओर बढ़ते हैं। कुछ क्वेश्चन और रह गए हैं बच्चों, पंद्रह क्वेश्चन है, ठीक है, इसको आप सभी लोग अच्छे से याद कर लीजिए। यहाँ पर लिखा हुआ है बच्चों डाइजेशन इज स्टार्ट फ्रॉम, यानी कि पाचन की क्रिया जो होती है बच्चों वो शुरू होती है कौन से भाग से शुरू होती है, यानी हमारा भोजन का पचना कौन से भाग से शुरू हो जाता है। तो पहला ऑप्शन है बच्चों इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन लिख दिया है तो कोई दिक्कत नहीं, ये इंटेस्टाइन है तो इंटेस्टाइन में तो होगा नहीं, क्योंकि इंटेस्टाइन में भी स्मॉल इंटेस्टाइन होता है, वहाँ पे कंप्लीटली भोजन का पाचन होता है, फूड का पूरी तरह से डाइजेशन होता है। स्टमक तो होगा नहीं, यानी कि पहला पार्ट कहाँ है, कहाँ से भोजन पचना शुरू होता है, माउथ। माउथ बिल्कुल सही है बच्चों, क्योंकि हमारे माउथ में एक एंजाइम होता है सलाइवा के अंदर, लार के अंदर, जिसका नाम है सलाइवरी एमाइलेज एंजाइम। ये सलाइवरी एमाइलेज एंजाइम जो होता है बच्चों, ये माउथ में भोजन को पचाने में मदद करता है, यानी हमारे भोजन का पाचन जो होता है हमारे माउथ से, यानी हमारे मुख से ही शुरू हो जाता है। नॉन ऑफ दिस तो होगा नहीं, ठीक है, यानी कि माउथ जो ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी, ये आपका बच्चों सही है। इस बात को याद रखिएगा और इसको याद कर लीजिए। अब नेक्स्ट होता है बच्चों which enzyme secrete the saliva, यानी कि जो सलाइवा होता है, सलाइवा यानी लार, लार कौन से एंजाइम को बाहर निकालता है। तो आपको मैंने बहुत पहले ही बताया था कि जो सलाइवा होता है बच्चों वो सलाइवरी एमाइलेज एंजाइम को बाहर निकालता है, यानी कि एमाइलेज जो एंजाइम होता है बच्चों उसी को ये बाहर निकालता है, सलाइवरी एमाइलेज, ठीक है। यानी कि आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, लाइपेज बिल्कुल नहीं होगा, माल्टेज होगा नहीं, सुक्रेज होगा नहीं, यानी कि option number A amylase enzyme ये आपका बिल्कुल सही है, इसको आप सभी लोग याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बच्चों, विच एसिड हैव स्टमक, यानी कि पेट में कौन सा एसिड पाया जाता है जिसके वजह से भोजन का पाचन बहुत आसानी से हो जाता है। तो देखिए बच्चों, सबसे पहला है सल्फ्यूरिक एसिड, ये तो होगा ही नहीं। सल्फ्यूरिक एसिड कहाँ होता है? हमारे पेट के अंदर बच्चों मैंने आपको बताया होगा कि HCl पाया जाता है, यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो होता है बच्चों, यानी कि HCl पेट के अंदर पाया जाता है। अगर इसको बच्चों हम लोग बाहर निकाल के हाथ पे रखेंगे तो हमारे हाथ को फाड़ के ये नीचे की तरफ गिर जाएगा, इतना पावरफुल होता है। स्टमक के अंदर बच्चों HCl पाया जाता है, यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड। पिक्रिक एसिड नहीं होगा, फास्फोएनॉल पायरुविक एसिड भी नहीं होगा, यानी कि HCl hydrochloric acid होगा। यानी कि आपका ऑप्शन नंबर जो बी है बच्चों ये बिल्कुल सही है, इस बात को याद रखिएगा। और नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं बच्चों, यहाँ पर ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे बहुत ही आसान क्वेश्चन है बच्चों, ये आप लोग भी इसका आंसर दे सकते हैं। लिखा है ड्यू टू विच, यानी कि किसके वजह से blood look like red in colour, यानी कि हमारा जो खून है बच्चों वो लाल कलर का दिखाई देता है। ऑप्शन आपके पास है, देख सकते हैं आप सभी लोग ऑप्शन कौन कौन से ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन जो है हीमोसाइनिन, बिल्कुल नहीं होगा। हीमोसाइनिन जो होता है दूसरे जीवों में पाया जाता है, इसके वजह से लाल को छोड़ के किसी भी कलर का खून हो सकता है, हीमोसाइनिन बिल्कुल नहीं होगा। दूसरा बच्चों हीमोग्लोबिन है, हीमोग्लोबिन बिल्कुल सही होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। हीम का मतलब होता है बच्चों आयरन, क्या होता है हीम का मतलब आयरन, और ग्लोबिन का मतलब होता है बच्चों प्रोटीन, यानी कि आयरन और प्रोटीन से हमारा जो ब्लड है, यानी कि रेड कलर जो दिखता है आयरन और प्रोटीन के वजह से ही दिखता है, इसीलिए इसका नाम पड़ा है हीमोग्लोबिन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है। डब्ल्यूबीसी होगा नहीं, आरबीसी होगा नहीं। ओके बच्चों, उम्मीद करता हूं कि ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आई होंगी। ठीक है, आप सभी लोगों से बहुत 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 गुजारिश है कि आप इन सारे क्वेश्चंस को, पंद्रह क्वेश्चन है बच्चों, इन सारे क्वेश्चन को आप सभी लोग अच्छे से पढ़ लीजिए, क्योंकि हो सकता है आपके आगे एग्ज़ाम में ये सारे क्वेश्चन में से कुछ क्वेश्चन आपको मिल जाएं। ठीक है, आज के लिए इतना ही बच्चों। Thank you for watching this video.